प्रापर्टी डिलरों के उपर हुए प्राणगातक हमला और लोट के आरूपियों की गिरफतारी की मांग को लेकर सेकडों लोगों ने पुलिस अधिक्षक कारले पहुचकर ग्यापन सौपा और गिरफतारी की मांग की है आपको बता दे कि 16 अगस्त को प्रापर्टी का काम करने वाले जैप्रकास पटेल और राकेश रतन पटेल काउन की अधिवक्ता के घर से एस्वरिया राज सिंग, प्यूसमिस्त्रा, विने सिंग और पवंदुबेदी के दारा पिश्टल की नोग पर अपहरन कर बेरहमी से प जवा दिया था, घटना की जानकारी के बाद परिजनों ने उपचार के लिए स्पताल में भड़ती कराया है, लेकिन आरोपियों के गिरफतारी ना होने के चलते, परिजनों ने पुलिस अधिक्षा को ग्यापन स्वाप कर कारवाही की मांग की है, आई आपको सुनाते हैं पुलिस अधिक्षा कारेले पहुचने वालों ने का कहा है? अगली करवाही करने के लिए उन्होंने सब जगे निर्देशित किया है, और उमीद है कि साम तक सारा का सारा जो मामला है, वो पूरा सामने आ जाएगा, अब सिर्म और चौराहे से इनके घर से बुलाया गया था, इनको किसी बात के समझाओते के लिए, लेकिन ले जाकर कहीं अन्यम्त्रिस्तान में इनके साथ मारपीट की गई थी, वीडियो भी है, वीडियो मेरे संग्यान में अभी आया है कि वीडियो बना हुआ है, बांकि फोटो जो और मैं हास्पिटल भी देखने गया था, तो अहां तो उनकी हालत देखा ही है, किस बेरहमी से मारा गया है उन लोगों को, मने इस तरह से अपराधियों को नहीं मारा जाता है, पुलिस नहीं मारती जिस तरह से उनके साथ करत्त किया गया है, और हमने देखा उनकी फिक्चर भी लिया हूँ वीडियो तो अभी बताए है कि किस तरह से मतलब हो लेकिन फोटो देखकर ऐसा लगता है कि कपड़े खोल कर मारा गया है पीठ में भी चोटके निसान है यहां भी है यहां में पूरे सरीर में हर जगा है उनके चोटके निसान लगे हो गया